नमस्ते दोस्तों, उज्जवल किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले बहुत ही बढ़िया टेस्टी डिलीशियस शाही मेथी मटर मलाई। देखिए कितनी बढ़िया टेक्सचर आया था सब्ज़ी को, बहुत बढ़िया सब्ज़ी बनी थी, बहुत अच्छी बनी थी। यह रेसिपी सब लोगों को पसंद आती है, सब लोग बहुत चाव से खाते हैं इसको। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं शाही मलाई मेथी मटर। इसके लिए हमने लिए चार बादाम के टुकड़े, लगभग दस काजू लेना है आपको। एक चम्मच गरम मसाला, तीन तेज पत्ते, दो ओनियन लीजिए, पचास ग्राम मलाई लीजिए, घर के होगी तो अच्छे होंगी, और एक कप मेथी लेना है, मेथी के पत्ते, मटर लेना है आधा कप, हरा धनिया लगभग दो से तीन डालिया, एक पैन लीजिए, उसके अंदर लगभग तीन कप पानी डाल दीजिए, वो पानी में प्याज, बादाम और काजू छोड़ दीजिए, उसको अच्छे से उबाल लीजिए। उबाल आने के बाद उसके अंदर जो पानी होता है वो निकाल लेना है, उसको छान लेना है। ये देखिए इस तरह से छान लेना है आपको। छः से सात हरी मिर्च लीजिए और दस से बारह लहसुन की कलियाँ लीजिए आप। इसको भी अच्छी तरह से फाइन पेस्ट कर लेना है इस तरह। अभी जो प्याज, काजू और बादाम उबाले थे उसको छान लेना है, उसके अंदर पानी निकाल लेना है। देखिए इस तरह छानने के बाद जो पानी बचता है वही पानी में अभी जो मटर है उसको भी उबाल लेना है। देखिए अपना मटर भी अभी धीरे धीरे उबाल रहा है। उबालने के बाद मटर के दाने ऊपर तैरते हैं, तब समझ लेना आपका मटर अभी पक के रेडी हो गया है। उसके बाद मटर बाहर निकाल लेना है और उसको छान लेना है। देखिए मटर अभी पक के रेडी हो गया है, मटर को छान लिया है। अब इसी पानी में जो मेथी है उसको भी उबाल लेना है। एक उबाल आने के बाद उसको भी इसी तरह छान लेना है। अब एक पैन में थोड़ा सा बटर का टुकड़ा डाल दीजिए, क्यूब डाल दीजिए, उसमें लगभग दो चम्मच घी भी डाल दीजिए। उसको अच्छी तरह से गर्म होने दीजिए। देखिए घी और बटर अच्छी तरह से अभी पक रहा है, अच्छी तरह से गर्म हो रहा है। ये सब गर्म होने के बाद उसके अंदर तेज पत्ते डाल दीजिए, दालचीनी डाल दीजिए, लगभग छोटा सा टुकड़ा एक इंच का, और इलायची डाल दीजिए और उसको अच्छी तरह से भून लीजिए। भूनने के बाद जो पेस्ट बनाई थी, जो मसाले की पेस्ट बनाई थी, वो इसके अंदर डाल दीजिए और उसको अच्छी तरह से चलाते चलाते पकाइए आप। जब तक मसाला पकता है, तब तक जो मेथी थी, पकी हुई मेथी, उबली हुई मेथी, उसको इस तरह से बारीक कर लीजिए। मेथी उबालने से क्या होता है कि मेथी के अंदर का जो कड़वाहट होती है, निकल जाती है। अभी आपको लगभग 10 से 15 मिनट तक इसको पकाना है। धीरे धीरे पकाना है, मीडियम आंच पे पकाना है। और जिसके अंदर भी जो मसाले बनाए थे, जो गरम मसाले सब लिए थे, वो इसके अंदर डाल देना है अभी। याद रखना है आपको इसके अंदर लाल मसाला ज़्यादा नहीं यूज़ ना करें, क्योंकि इससे कलर रेड हो जाता है तो प्रॉपर वाइट कलर नहीं आता है। तो इसको आपको थोड़ा केयर करना है इसके लिए। अब इसके अंदर जो प्याज उबाला था, प्याज और ये सब पेस्ट सब इसके अंदर डाल देना है, छोड़ देना है। अब चलाते चलाते इसको पकाना है। थोड़ा सा प्रॉपर भी स्मेल आने लगती है। उस समय आपको इसके अंदर जो मटर होता है, मटर इसके अंदर छोड़ देना है। और बाद में इसके ऊपर फिर जो मेथी होती है, मेथी छोड़ देना है। और अभी इसके अंदर मलाई भी मिक्स कर लेना है। और नमक आपको स्वाद अनुसार इसमें मिलाइए। लगभग 10 से 15 मिनट तक मीडियम आंच पे इसको पकाइए और धनिया के साथ परोसिए, गार्निश कीजिए। देखिए अपने बहुत बढ़िया टेस्टी डिलीशियस बहुत बढ़िया रेसिपी तैयार हो गई अपने अभी। बहुत अच्छी बनी थी, बहुत अच्छी लगी थी सबको। जल्दी से आप इसे ट्राई कीजिए, आपकी रेसिपी कैसी बनती है कमेंट करना ना भूलिए। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए टेस्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, take care.